तो गाइस मेरी वीडियों को लास्ट टक जरूर देखें और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें हेलो फ्रेंड्स अस्सलाम आलेकूम मैं हूँ नाही दसत और आज मैं लाई हूँ नर्गिसी कोफतो की रेसिपी चिकन के नर्गिसी कोफते बनाऊंगी यह मैंने लिया है आदा किलो चिकन साब बोटी का इसे मैंने दूखे प्रेश करके रख लिया है यह मैंने चार अंडे लिये हैं इन्हें बॉइल करके और फिराई करके रख लिया है इन्हें मैं कोफतों के अंदर एट करूँगी चोटा चम्मच हल्दी है ये एक चम्मच मिर्च है एक चम्मच पिसा नमक है ये मैंने एक प्याली भुने चने लिये हैं इन्हें मैंने पीस के रख लिया है ये मैंने कुछ समन लिया है की में मैं एट करूंगी ये एक अनियन ली है मैंने इसे बारिक चौप कर लिया है ये मैंने पांच हरी मिर्च लिये इने भी मैंने बारिक चॉप कर लिया है ये हरा धनिया लिया है इसे भी मैंने धोके फ्रेश करके चॉप करके रखा है ये थोड़ा सा दरक का टुकड़ा बारिक चॉप करके रखा है ये मैंने देशी घी लिया है थोड़ा सा कीमे में एट करूँगी गाइस हमने ये कुछ मसाले लिए हैं ग्रेवी के लिए एक चम्मच गरम मसाला, चार चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच पिसा नमक, आदी चम्ची हल्दी, डेड़ चम्मच, लाल मिर्च, पिसी ये एक मैंने बड़ी पिस पिस के रख ली है, ये हमने अदरक लस्टन का पेस्ट बना लिया है, इस में से थोड़ा में खीमे में एट करूँगी और ग्रेवी में एट करूँगी ये मैंने कुछ भंगार के निये खड़े गरम मसाले लिये हैं, आठ दस काली मिर्चे हैं, दो काली इलाची हैं, दो सफेद इलाची, चार लौंग, दो तीन दारचीनी के टुकडे यह मैंने थोड़ी सी प्याज लिए बंगार के लिए और दो तेज़ पात के पत्ते लिए है यह हमने हरा धनिया लिया है इसे धोके फ्रेश करके काट लिया है इसे मैं ग्रेवी में डालूँ हूँ गाइज हमने यकीमा पीस लिया है देखिए किता अच्छा पिसा है अब इसमें एड करूंगी में भूने चने इसमें एड होएंगे यह मसाले जो हमने आपको दिखाए थे एक चम्मच अद्रक लस्टन का पेस्ट एक चम्मच प्यास पिसी यह कुछ मसाले हरा धनिया एड होगा इसमें कटी अद्रक हरी मिर्च कटी वी कटी प्यास यह एड करूंगी में देशी घी अच्छे से इसे हातों से मिलाना है हातों से मिलाना है यह आदे चने मैंने जो बचाए थे वो और एड करूंगी हातों से मिलाने से हमारा क्रीमा अच्छे से मिक्स हो जाता है तो देखिए गाइस यह किता अच्छा मिक्स हुआ है देशी घी आप डालेंगी तो बहुत अच्छी खुश्बू आती है कोफतों में नहीं तो वैसी भी बना सकते हैं आप नहीं होए आपके पास तो देखिए यह हमारा क्रीमे में सब चीज मिक्स हो गई है देखिए गाइस थोड़ा सा घी का हथ लगा के और ऐसे करके पेड़ा बना लें ऐसे करके इसमें आप पहले पूरी सी बना लिए और फिर इसमें कर दिए यूं करके अंडा और होले होले इसे बंद करिए थोड़ा सा कीमा और लगाएंगे इस पर के अंडा हमारा चुप जाए मैंने ये साबुद अंडा एट करा है आप आदा अंडा भी इसमें रख सकते हैं देखिए इसमें हमने अंडा एक अंडा बंद कर दिया है कोफते में और ये कोफता हमारा रेडी है बनके इसे भी हम ऐसी पूरी की तना भू करेंगे फैला के और इसमें अंडा रख देंगे तो देखिए और ओले-ओले करके इसे उपर को पैट करेंगे कीमा हमारा कम है थोड़ा और डाल रूपर से डख लेंगे थोड़ा सा घी का हाथ लगा लेंगे मेरी रेसिपी से आप बनाएंगे आप लोग कोफते तो बहुत अच्छे बनेंगे किता है देखिए गाइस मैंने अंडे के कोफते चार बनाए हैं इसलिए के मेरे बच्चे अंडा खाते नहीं है और बाकी कीमे के मैं साधे कोफते बना लूँगी आप जित्ते अंडे रखना चाहें कोफतों में रख सकते हैं यह मैंने साधे कोफते बना लीगी बाकी कीमे के तो गाइस यह मैंने सब कोफते बना के रख लिए हैं जो बड़े कोफते हैं उसमें अंडा एट है और जो ठोटे कोफते हैं वो बकीमे के हैं खाली अंडों को दिराई कर लें पर जोटों को आप दिराई कर लें इले बगर अंडे रखें तो पर दिराई कर रहें पहले दिराउन हो जाएं थोड़े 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 तीरी में बस अब इन्हें हम निकाले हैं कर लेंगे अब हम कोफते फ्राई करेंगे इन्हें भी थोड़ा फ्राउं कर लेंगे तो गाइस हमारे ये कोफते नर्गिसी फिराई हो चुके हैं अब में गिरेवी बनाऊंगी उसमें ये कोफते एट कर दूँगी तो चलिए यह हमने ले लिया है तीन बड़े चमच रिपाइंड ओई इसमें एट करेंगे प्यास तेज़ पाक के पत्ते खड़ा गरम मसाला अब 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 मसाला हमारा चाटकने लगेगा प्यास हलकी हलकी ब्राउन हो जाएगी जब हम इसमें एट करेंगे अदरक लस्तन का पेस्ट हम इसमें इसमेर्ट कर देंगे अदरक लस्तन का है वाय ज़स्तन का अब इसमेर्ट कर देंगे अदरक लस्तन का में रिलिंग इसमें अच्पियानी लगे अबराक मस्तंगी अच्मेर को बिलित या अच्मेर को बिलित मसाल और इसे अच्छे से गुण लेगे लिलिए मुल लेगे अशाल जो बाल अच्पियार तंग मसाला बुन चुक है अब इसमेट कर देंगे हम पानी अब इसमेट कर देंगे पूफते और खौला के बंद कर देंगे गैस अब इसमेट कर देंगे धनिया पत्ति और इसे बंद कर देंगे गैस को आज मिनट इसे धीमी आज पे पकाएं गैस कर दें हलकी तो गाइस बंद के तयार है यह चिकन के नर्गिसी कोफते मेरी रेसिपी से आप इसी तरह बनाएंगे तो आपके कोफते बहुत अच्छे बनेंगे और मुझे दिये अजाज़त अल्ला हाफीज